Hello friends, welcome to my channel G K cafe. इस वीडियो में हम ssc chsl 2019 में पूछी गई vocabulary को डिस्कस करेंगे। इसमें मैंने spelling mistakes, one word substitution, anto syno इन सबको इंक्लूड कर रखा है। ईडियम को भी मैंने इंक्लूड कर रखा है। ठीक है, ये एक तरीके से ओवरव्यू है इस वीडियो का। एक छोटे से पार्ट में आपको डिवाइड करके दिखाऊंगा मैं। अगर आपको पसंद आती है तो इसके बाद मैं आगे और वीडियो लेकर आऊँगा इसकी रिलेटेड vocabulary को लेके। और देखिए ssc chsl 2020 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप जानते हैं कि नोटिफिकेशन आ चुका है एसएससी की तरफ से कि एग्ज़ाम कब होंगे। ऑलमोस्ट सेवेंटी डेज़ है हमारे पास, तो इस हिसाब से vocabulary करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एसएससी में english का वेटेज बहुत ज़्यादा रहता है। तो इसलिए ssc chsl 2020 को लेके ओरिएंटेड वीडियो है ये। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a person belonging to foreign country. ठीक है, बहुत सिंपल सा है, नॉर्मल है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीसरा, एलियन। देखिए इसका मीन्स क्या होता है, फॉरेनर को कहते हैं, विदेशी को कहते हैं। बहुत सिंपल है ये। और एसएससी की mts साइज 2011 में पूछा जा चुका था ये। मैं पहले भी आपको बता रहा हूँ कि vocabulary बार बार रिपीट होती है एसएससी के एग्जाम में खास कर लेके। ठीक है, और सारे जो ऑप्शन में दिए होते हैं ये सबसे बड़ी बात है। ऑप्शन की जितनी सारी vocabulary होती है उनको हमें क्लियर रखना चाहिए क्योंकि एसएससी में पूछी जा चुकी होती हैं, तो इसलिए सारी बता देता हूँ आपको। नेटिव, नेटिव मीन्स क्या होता है, एक तरीके से कहते हैं जन्म स्थान या प्लेस ऑफ बर्थ को कहते हैं। ठीक है, जहाँ हमारा जन्म हुआ हो। नॉर्मली बोले तो एक तरीके से बोल सकते हैं someone who was born in a particular country और प्लेस। ठीक है, इसको नेटिव कहेंगे। अच्छा, इनहेबिटेंट मीन्स क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब होता है निवास, नॉर्मली लैंग्वेज में बोले। और बोले तो आप particular animal that lives in a particular area, normally इसको कह सकते हैं इनहेबिटेंट को। रेजिडेंट माने भी निवास होता है जहाँ पे हम रहते हैं। ठीक है, तो नॉर्मल थे सारे। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा इसमें synonyms पूछा है। synonyms का पूछा है एक्सपोज। बहुत सिंपल है, नॉर्मली लैंग्वेज में बहुत यूज़ करते हैं हम एक्सपोज का। एक्सपोज माने क्या होता है, किसी चीज़ को स्पष्ट कर देना या रिवील कर देना, उसको प्रकट कर देना उसके बारे में। ठीक है, तो एक नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो उसको कह सकते हैं अनकवर। ठीक है, किसी चीज़ के से उसका रहस्य उठा देना। ठीक है, तो इसका synonyms क्या हो जाएगा, फर्स्ट रिवील। रिवील बहुत बार पूछा जाता है। रिवील माने क्या होता है, स्पष्ट कर देना या प्रदर्शन कर देना किसी चीज़ का। ठीक है, अच्छा बेरी, इसको बेरी बोलते हैं। बेरी मीन्स क्या होता है, किसी चीज़ को ढक देना। ठीक है, एक तरीके से जब हम कोई डेड बॉडी होती है उसको जब हम ज़मीन में करते हैं, दफनाते हैं, उसको भी एक तरीके से बेरी कहते हैं। कह सकते हैं तो to put a dead body into the ground. अगर हम किसी बॉडी को अगर ज़मीन में डाल देते हैं तो उसको क्या कहेंगे, बरी कहेंगे। ठीक है, और रिवील मैंने आपको बता ही दिया। हाइड माने क्या होता है, छुपा देना किसी चीज़ को। प्रोटेक्ट माने क्या होता है, बहुत सिंपल है, किसी को संरक्षण करना। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा एंटोनिम देखना है इसको। इसका होगा मिनिस्क्यूल। मिनिस्क्यूल माने क्या होता है, इसका मतलब होता है बहुत सिंपल है, छोटा। और देखिए बहुत बार पूछा जा चुका है एसएससी के एग्जाम में, क्लियर कर दूं मैं आपको, और बहुत इंपॉर्टेंट है। मिनिस्क्यूल मतलब होता है बहुत छोटा।
और एक और याद रखिएगा, छोटे से रिलेटेड एक वर्ड और पूछा जाता है टाइनी, याद रखिएगा एसएससी के शायद सीजीएल 2018 में पूछा गया था ये। टाइनी मीन्स क्या होता है, बहुत छोटा या संक्षिप्त को कहते हैं। अच्छा, इसका एंटोनिम पूछा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा जाइजेंटिक। इस बार के ssc chsl 2019 में पूछा गया था जाइजेंटिक के माने में। जाइजेंटिक माने क्या होता है, बहुत बड़ा, ठीक है, विशाल को कहते हैं एक तरीके से। इसके और synonyms बता देता हूँ जो एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं एसएससी के। जैसे एक होता है मैमथ, ठीक है, एक होता है इमेंस, इमेंस माने विशाल होता है, बड़ा होता है, और एक होता है एनॉर्मस। ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। ड्वार्फ, ड्वार्फ मतलब तो हम जानते हैं बहुत नॉर्मल है। ड्वार्फ मतलब होता है बौना, बहुत छोटा, ठीक है। हमारे ड्वार्फ पहले प्लानेट भी है हमारे, ठीक है, तो उस तरीके से याद रखेगा। स्मॉल माने छोटा, बहुत सिंपल है। अच्छा, मीगर, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है बहुत कम, जिसकी क्वांटिटी बहुत कम होती है उसको कहते हैं मीगर, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है मीगर, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा चुका है एसएससी के, और जो भी पूछे जा चुके होते हैं मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। इसलिए मेरा पर्पज़ होता है ऑप्शन को मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूँ, क्योंकि ऑप्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एसएससी के एग्जाम में, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमें इसमें हमको रॉन्गली स्पेल्ड देखना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा रॉन्गली स्पेल्ड है इसमें, तीसरा सेलिब्रेशन। इसकी राइट स्पेलिंग क्या है देख लीजिए, यहाँ पे है, इसकी स्पेलिंग बता देता हूँ, C E L E B R A T I O N, celebration, not celebration, ठीक है, बेरेशन लिखा हुआ है, तो इसका राइट आंसर तीसरा होगा, ठीक है। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चौथा जो है सेलिब्रेंट, इसका मतलब क्या होता है, बाकी तो हम जानते हैं सेलिब्रिटी क्या होता है, सेलिब्रेट क्या होता है। सेलिब्रेंट मतलब होता है एक तरीके से प्रीस्ट को बोलते हैं, जिसको कहते हैं पुजारी, ठीक है। स्पेशली इसको चर्च के वाइज इसको यूज़ करते हैं, जैसे कि जो क्रिश्चियन होते हैं उनकी शादी होती है तो शादी कौन कराते हैं, उनके प्रीस्ट होते हैं, फादर कहते हैं जिनको वो, ठीक है। या फ्यूनरल होता है, फ्यूनरल मतलब आप जानते होंगे, जैसे कि किसी डेड बॉडी को दफनाते हैं तो उसका फ्यूनरल करते हैं, कोई एक फादर होते हैं, प्रीस्ट होते हैं, उनको भी क्या कहते हैं, सेलिब्रेंट कहा जाता है, ठीक है। वैसा आज तक पूछा नहीं गया है, बट याद रखिएगा कई बार वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछ लिया जाता है एसएससी के खासकर एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है फाइंड द synonyms, इसमें synonyms देखना है। एडवर्सरी बहुत सिंपल है, कई बार पूछा गया है। एडवर्सरी मतलब क्या होता है, शत्रु होना या शत्रुता की भावना होना या किसी का ओपोज करना, विरोध करना, ठीक है। और इसका राइट आंसर synonyms हो जाएगा राइवल, बहुत सिंपल सा है राइवल, ठीक है। और बाकी बता देता हूँ, देखिए असिस्टेंट, असिस्ट कई बार पूछा गया एसएससी के एग्जाम में। असिस्ट माने होता है किसी की सहायता करना, ठीक है। और असिस्टेंट मतलब समझ ही गए होंगे सहायक। हेल्पर माने भी आप जानते होंगे जो सहायता करता है। सपोर्टर मतलब जो समर्थन करता है, ठीक है। बहुत सिंपल है। और देखेंगे आप ssc chsl में बहुत नॉर्मली vocab पूछी जाती है, तो थोड़ा तरीके से करके रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा डांस टू समवन्स ट्यून। अब इसका मतलब क्या है, बहुत सिंपल है, ये वो करना जो लोग आपसे करवाना चाहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा, do what others want you to do. लोग क्या चाहते हैं आपसे करवाने को, बहुत सिंपल सा है, पूछा नहीं गया है आज तक एसएससी के एग्जाम में, क्लियर कर दूं, शायद एक दो बार पूछा गया होगा, मैंने खासकर देखा नहीं है, तो इसको नॉर्मली आप समझ सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट इसका लीव नो स्टोन अनटर्न, बहुत बार पूछा गया एसएससी एग्जाम में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option first, try everything possible, ठीक है। नॉर्मली मैं आपको बता देता हूँ इसका मतलब क्या होता है, पूरी तरीके से एफर्ट करना, पूरी तरीके से प्रयास करना किसी चीज़ को अचीव करने के लिए, ठीक है। अचीव करने के लिए किसी चीज़ का प्रयास लगातार करते रहना, ठीक है। और बाकी तो मैंने आपको बता ही दिया। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा इसमें रॉन्गली स्पेल्ट देखना है, ठीक है। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रॉन्गली स्पेल्ट कौन सा इसमें वर्ड? चौथा, ईगल। ईगल की स्पेलिंग क्या होती है? नॉर्मल होती है, E A G L E. Eagle माने क्या होता है? बाज को कहते हैं, ठीक है। और देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है इरी, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है एसएससी के। इरी मतलब होता है बहुत ही डरावना, फ्राइटेंड चीज़ होनी, ठीक है, या अनोखा, पेक्यूलर होना, अजीब होना। नॉर्मली इसको डरावने के अकॉर्डिंग लगते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। अर्न माने क्या होता है? कमाना, ठीक है। अर्ली माने जल्दी, ठीक है, नॉर्मली है बहुत। नेक्स्ट हमारा something that can not be avoided, बहुत सिंपल है और कई बार पूछा गया जा चुका है एग्जाम में एसएससी के। अवॉइड जिसको ना किया जा सके, जिसको बदला ना जा सके, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा, इनएविटेबल, मतलब जिसको बदला ना जा सके, ठीक है। अच्छा, और सारे ऑप्शन है जितने सारे इंपॉर्टेंट है सारे बता देता हूँ मैं आपको। इस बार की ssc chsl 2019 में पूछा गया था इनफेलिबल। इनफेलिबल मतलब क्या होता है? जो गलती ना करे कभी भी, ठीक है। और इनडेलिबल इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जो कोई भूल ना करे, कभी कोई गलती ना करे या भूल ना करे, भूल ना करे तरीके से इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। या जिसको हटाया ना जा सके, जैसे कि इन एक तरीके से बोलें तो an indelible mark is impossible to remove by washing, जिसको धोने से हटाया ना जा सके, जैसे मैंने आपको बताया हटाया ना जा सके, इसका भी एक तरीके से होता है इनडेलिबल मतलब। इनविंसिबल बहुत सिंपल है, कई बार आपने देखा भी होगा नॉर्मली लैंग्वेज में। इनविंसिबल मतलब होता है अजय, जो कभी हारे ना, ठीक है, जिसको पराजित ना किया जा सके, तो याद रखिएगा ये सारे इंपॉर्टेंट है, अब पूछे जा चुके हैं एग्जाम में। नेक्स्ट है एंटोनिम देखना हमको, इसका होगा परपेट्रेट। इसका मतलब क्या होता है? एक तरीके से कोई क्राइम करना, पाप करना, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या होगा? देखिए ऑप्शन थोड़े अजीब से दे रखे हैं जिसमें आप तरीका से कोई भी एग्जैक्ट राइट आंसर हो ही नहीं सकता मेरे हिसाब से। तो वैसे मैं अगर आपको बताऊं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रिवेंट। राइट नहीं है, एग्जैक्ट नहीं है इसका, मैं पहले क्लियर कर रहा हूँ। प्रिवेंट माने होता है रोकना, ठीक है। बाकी मैं बता देता हूँ, परफॉर्म माने क्या होता है? किसी चीज़ को कमिट करना या कोई काम करना, किसी काम को पूरा करना, ठीक है। कमिट माने क्या होता है? एक तरीके से होता है गलती करना या कोई क्राइम करना, ठीक है, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट माने क्या होता है? किसी चीज़ को पूरा करना, कंप्लीट करना, टू मेक भी कह सकते हैं, या किसी को फांसी देने को भी एग्जीक्यूट कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से तीनों ऑप्शन एक तरीके से एक जैसे थे, इसलिए मैंने इसका राइट आंसर क्या लगाया, प्रिवेंट, जो इसका एंटोनिम हो सकता है उल्टा, मतलब रोकना, प्रिवेंट, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा सिलेक्ट द मीनिंग देखना है इसका ईडियम का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, पहले हम पढ़ लेते हैं।
To air dirty linen in the public, बहुत नॉर्मल है, इसको नॉर्मली भी समझ जाएंगे हम अगर हमने इसको पढ़ा भी ना हो। इसका राइट आंसर हो जाएगा first, to discuss private affairs in public. कोई प्राइवेट मैटर्स हो, बहुत ही नॉर्म जो गुप्त बातें हों उनको पब्लिक के आगे डिलीवर कर देना, उसको क्या कहते हैं, to air dirty linen in the public. बहुत सिंपल है, ठीक है। और बाकी तो सारे इंपॉर्टेंट थे जो मैंने आपको बताए हैं। ईडियम बहुत जो पूछे गए इस बार के ssc chsl में जो 2019 किया था, सारे रिपीटेड थे। और मैं बार बार आपको बताता हूँ, एसएससी में आपका एक ही पैटर्न होना चाहिए, रिपीटेशन पे सबसे ज़्यादा काम करें। उसके बाद अगर आप ज़्यादा एफर्ट लगाना चाहते हैं तो थोड़ा एफर्ट और लगा के न्यूज़पेपर वगैरह से vocabulary ऐड कर सकते हैं। बाकी मेरे हिसाब से ज़रूरत नहीं है, इसी को करिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है सेलेक्ट द रॉन्गली स्पेल्ड, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, रॉन्गली स्पेल्ड कौन सा है, ऑप्शन दूसरा एश्योरेंस, ठीक है, एश्योरेंस। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा। इसमें एश्योरेंस क्या है, देखिए ये राइट स्पेल्ड होता है, ठीक है। रॉन्गली स्पेल्ड कौन सा है इनमें, दूसरा है, ई नहीं आता है, ए आता है। और मैंने आपको शायद मेरी वीडियो आपने देखी होगी कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स की, वो हर बार मैं आपको क्लियर करता हूँ इस बारे में कि ज़्यादातर ई और आई वाले वर्ड को हिट करता है एसएससी, ऐसे वर्ड रखता है और बार बार रिपीटेड होते हैं ये वर्ड, ये भी पूछा जा चुका है एसएससी के एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है सक्सींट, क्या सक्सींट, इसका एंटोनिम देखना है। पहले इसका मतलब समझ लेते हैं। इसका मतलब होता है बहुत छोटा, संक्षिप्त को कहते हैं एक नॉर्मली लैंग्वेज में। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, लेंदी। लेंदी माने क्या होता है, बहुत बड़ा, ठीक है। और देखिए टर्स, इसको क्या बोलते हैं, इसका मतलब होता है बहुत ही कम, बहुत ही क्वांटिटी, एक बहुत ही कम को कहेंगे टर्स, पर नॉर्मली इसको उस कंडीशन में नहीं रखते क्वांटिटी में। एक तरीके से कहते हैं जब बहुत ही कम बोलता है या बहुत कम वर्ड को यूज़ करता है, बट बहुत कम बोलता है और बहुत स्ट्रिक्टली बोलता है, जो बहुत ही किसी को हिट हो जाए बातें, ठीक है। और बाकी बता देता हूँ, इसको कहते हैं पिसी, ठीक है। पिसी मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कम, ये कम बोलता है बस बोलता रूडली है। ये दोनों का मीन एकदम सेम है, टर्स का और पिसी का, ठीक है। अच्छा, जैसे कि मैं आपको बताऊं, of speech expressing an idea in few words, इसको कह सकते हैं नॉर्मली को, ठीक है, पिति को, पिसी को। अच्छा, कर्ट है हमारा, कर्ट मतलब क्या होता है, रूखा, एक तरीके से कहते हैं रूडली, जो रूडली बिहेव करता है किसी चीज़ के साथ। और इसका दूसरा मीनिंग होता है छोटा, संक्षिप्त। तो इस हिसाब से सारों, सारे इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट जो इसका एंटोनिम है लेंदी, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं हम। नेक्स्ट हमारा एग्जॉटिक, बहुत नॉर्मल वर्ड में हम देखते हैं, कभी पढ़ते भी होंगे, एग्जॉटिक बहुत बार पूछा जाता है। एग्जॉटिक मतलब होता है अजीब, पेक्यूलर, ठीक है, बहुत अलग होना, अजीब होना, या इसका नॉर्मली वर्ड होता है विदेशी, फॉरेनर को भी कहते हैं एग्जॉटिक, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑर्डिनरी। मैंने इसको किस हिसाब से बोला है, जो साधारण हो। वैसे मैंने बताया इसके दो मीनिंग होते हैं, एक तो विदेशी या अजीब, ठीक है। तो अजीब के हिसाब से क्या हो जाएगा, एंटोनिम्स का हो जाएगा साधारण, ऑर्डिनरी। कलरफुल, इसका मतलब भी होता है एक तरीके से अजीब होना थोड़ा सा, ठीक है, और भड़कीला होना या शानदार होना, ठीक है। एलियन, मैंने आपको बताया था फॉरनर, इसका वो synonyms हो जाएगा आगे देखें तो हम, ठीक है। क्यूरियस, क्यूरियस मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को पाने के लिए जिज्ञासा रखना, ठीक है, किसी चीज़ को एब्जॉर्ब करने के लिए जिज्ञासा रहना। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फर्स्ट ऑर्डिनरी, जो इसका मतलब होता है साधारण, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हाइंड। हाइंड मतलब क्या होता है? बहुत सिंपल है वर्ड, इसका मतलब होता है पिछला या पिछले पार्ट को, किसी गाड़ी का या पिछला पार्ट हो, कोई भी पार्ट हो, पिछले पार्ट को कहते हैं हाइंड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट रेयर। रेयर मतलब तो आप जानते होंगे, नॉर्मली देखा भी होगा रेयर मतलब, तो इसका मतलब होता है पिछला, ठीक है, रेयर मतलब भी। नियर मतलब क्या होता है? पास, बहुत नॉर्मल सेम वर्ड है। फर्स्ट माने पहला, फ्रंट माने क्या होता है? सामने, सारे सिंपल वर्ड है। तो देखिए मैंने आज की वीडियो के लिए इतनी ही vocabulary रखी थी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगी तो मैं आगे और लाऊंगा, ठीक है, उसमें और ज़्यादा vocabulary रखूँगा। मैंने एक तरीके से ओवरव्यू दिया है, अगर वीडियो पसंद आएगी तो मैं आगे लाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं लाकर आता रहता हूँ, खासकर एसएससी को लेके। So thank you.